दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 29 जून की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, कल की वीडियो का रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने देसी गायों की खरीद पर चालीस हजार रुपये का अनुदान देने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। <clears throat> शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा रणविजय अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये अभ्यास दोस्तों आयोजन किया गया है उत्तर प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केरल के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा डॉक्टर वी वेणु को, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। तीसरा क्वेश्चन है, क्रिकेट वनडे विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अपने भारत में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में आ, नंदी पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा मत्स्य पालन, पशुपालन एवं डेयरी मंत्रालय द्वारा, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, 2023 आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 तक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों, डेली करंट अफेयर की PDF Download करने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड कर लीजिएगा, फाइव स्टार की रेटिंग भी करना। उसके बाद में आपको करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके PDF मिल जाएगी। और जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, जिसमें 6000 क्वेश्चन आंसर्स हमने कवर किए हैं सभी अलग-अलग सब्जेक्ट से, जिसमें आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK सब कुछ मिल जाता है इस मास्टर PDF में। ये PDF मात्र अभी डेढ़ सौ रुपये में आप ले सकते हैं, वन फिफ्टी रुपीज़ में। इस पर सत्तर बहत्तर परसेंट का ऑफ चल रहा है।
इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, या फिर आप हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करिएगा eight double zero six zero one double six two six पर, और जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो आपको इस PDF के बारे में डिटेल और लिंक मिल जाएगा। ठीक है, चलिए छठा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? <clears throat> तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, राइट आंसर is क्यारी को, कोस मित्सोटाकिस, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने IT विभाग का नाम बदलकर डिजिटल प्रौद्योगिकी विभाग किया है? सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा हिमाचल प्रदेश, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में डीबीएस बैंक इंडिया ने किसे प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रजत वर्मा, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हाल ही में किसने दी योग सूत्र फॉर चिल्ड्रन नामक पुस्तक लिखी है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा रूपा पाई ने, रूपा पाई ने, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लोकतंत्र सेनानी मानदेय सोलह हजार से बढ़ाकर बीस हजार रुपये कर दिया है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा उत्तराखंड, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस टीम ने वनडे क्रिकेट इतिहास में सुपर ओवर में सबसे बड़ा टोटल बनाया है? और देखिए अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलरली देखते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दिया करें, क्योंकि 10 मिनट की हमारी ये छोटी सी वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होती है, तो प्लीज़ हर एक बच्चे तक पहुंचाइए। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नीदरलैंड, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलेगी? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा हरियाणा में, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में भारत ने दुनिया के दूसरे सबसे बड़े सड़क नेटवर्क के मामले में किस देश को पीछे छोड़ दिया है? तो तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा दोस्तों चीन को पीछे छोड़ दिया है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में जॉन गुड इनफ का निधन हुआ है, हुआ वे कौन थे? <clears throat> दोस्तों राइट आंसर रहेगा ये एक वैज्ञानिक थे, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में अनुराग वर्मा कहाँ के नए मुख्य सचिव बने हैं? दोस्तों फिफ्टीन का राइट आंसर रहेगा पंजाब के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में कौन सा देश इजराइल में अपना पहला दूतावास खोलेगा? दोस्तों राइट आंसर रहेगा फिजी, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, हाल ही में कौन एमसीसी विश्व क्रिकेट समिति में शामिल हुई? सत्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आ, बिल्कुल सही है, झुलन गोस्वामी, हीथर नाइट और इयोन मॉर्गन, यानी कि उपरोक्त सभी, ये भी आपको याद रखना है। Option D is the right answer. Important question है भाई। क्वेश्चन नंबर एटीन है, वर्ष 2022-23 के लिए लीग वन में सर्वश्रेष्ठ विदेशी खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लियोनल मेसी ने, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारत के इस्पात और एल्युमिनियम उत्पादों को बाजार तक पहुंच प्रदान करने पर कौन सा देश सहमत हुआ है? उन्नीसवें का राइट आंसर रहेगा America. Option A right answer रहेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी ने विश्वविद्यालयों की सूची में कौन सा स्थान हासिल किया है? दोस्तों बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, बारहवां स्थान हासिल किया है, यानी कि A is the right answer. ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों ये तो हो गए हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, किस देश में पाँच दिवसीय वार्षिक हज यात्रा शुरू हुई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा, ठीक है।
आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कौन सी थी? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, तो जल्दी से सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए, पाँच सेकंड का समय मिलता है। दोस्तों दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कौन सी थी? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? कोलकाता, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। <clears throat> कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में आ, किसे प्रथम कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर रहेगा पंडित पीडी बाउल को। तो ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। PDF लेने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड कर लेना, फाइव स्टार की रेटिंग करेंगे तो आपको ये PDF मिल जाएगी फ्री में। <clears throat> और जो मास्टर PDF है दोस्तों ये मिलेगी आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में, और इस पर अभी सत्तर परसेंट का ऑफ चल रहा है। ये बहुत ही आ, अच्छे प्राइस में आपको मिल रही है। इसमें सारे सब्जेक्ट हैं, आप चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, हिस्ट्री पूछी जाती है, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, ये सब पूछा जाता है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि इस PDF को अगर आप परचेज़ कर लेते हैं तो उसके बाद में आपको कोई भी PDF या बुक परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।